पेपर्स फाइल कर दितते गए नियों जैपुर्चे नामजद की पच्चा उना देवलो परिया गया दसके राजस्थान तो राजसबाद जा रही ने रवनीत सिंग बिट्टू ते हाले किसे सदन ले मेंबर नहीं हान जिकर योग है कि 2004 लोगसबाद चोणा उना देवलो लडियां गयां सी पर इसे वचाले हारदा सामना उना नू राज़ा वडिंग तो करना प्यास मोधी सरकाट राज मंती ने रवनीत सिंग बिट्टू आ ओदा अनुन दित्ता गया ओदा दिन तो बाद अब यह भी लाजमी है जरूरी है कि 6 महीने दे अंदर-अंदर ही ओप मैंबर पार्लेमेंट बने ते हुन राजस्थान तो राजसबा पेजन्दी त्यारी छे बीजेपी नॉमिनेशन पेपर्स फाइल कर देते गएने तमाम तस्वीरां सामने आयाने लुज्याना तो लोगसबा चोन इना दिवलो हार लिगे तमाम तस्वीरां चिती वेक पा रहे हो जो राजस्थान दे बुख मंत्री ने ओ नजर आरहिं तर्मी सिंग बिट्टू देवलो नामजद की पेपर्स जो नॉमेशन पेपर्स ने ओ फाइल कर दिते गएने कल तक्रीवन आठ वजे उज्यापूर पहुंचे सी जिस दे चल दे उनना दा वेलकम राजस्थान दे ब दे लोकसबा विच दाखल हों तो बार एंग जो सीट है ओ खाली हो गई है पर विदान सबा दे जिगणित दे मुताबिक यसी काल करेते सीट पाजपा दे किससे जान वाली है आजे हेच कॉंगर्स आपना उमीदवार नहीं उतार रही जदो की पाजपा ने पजजाब दे आगू रमी सिंग बिट्टू नू उत्थो जो है कैंडिट एलानेहत गॉर्मिनेशन पेपर्स उना देवलोफ फाइल्स उने ओक कारदित दे करें दे तमाम तस्कीर ना तुसी वेख पारे प्यारे प्रधान मंतरी नेंदर मोदी जी देश के प्रधान मंतरी उनका मेरे देश के होम मिनिस्टर अमित्शा जी उनकी ब्लैसिंग और नड़ा सहाब जो हमारे प्रेजिडेंट हैं बीजे पी के उनका और खास्त और पिछी मिनिस्टर सहाब राजिस्थान के हमारे प्र मैं उनका शुक्र गजार हूँ, उन्होंने मुझे मौका दिया, अगर आप पंजाब, हर्याना और राजस्तान की बात किया आपने, तो इसमें पंजाब है और राजस्तान है, जो दोनों हर वक्त देश के दुश्मन को कड़ी नगरानी रखते हैं, उसको सिर उठाने नहीं द देश के लिए ये दोनों राजस्तान और पंजाब करता है, और गंगा नगर, मनुमानगर, ये पंजाब और राजस्तान का बॉर्डर है, और इसी तरीके से ये हमेशा सूरबीरों की दर्ती है, और यहाँ पे मुझे इन्होंने मौका दिया है, मैं तो हमेशा करजाईदार हूँ, करजदार हूँ इनका, जो मतलब मेरे पास शब्द नहीं है, जितना मुझे जो अशीरवाद, जो मुझे बलैसिंग राजस्तान ने दी है, और मैं भी हमेशा इस राजस्तान की पगड़ी को, इस राजस्तान का कल्चर है, इस राजस्तान की जो शहादतें करवानिय हैं, उसको मेरे आगे सिर जुकता है, और हमेशा इन इसकी शान में, शान तो वैसे ही दुनिया में बहुत है, लेकिन जो मेरी तरफ से कोई तिलफुल जो डल सकेगा, वो मैं राजस्तान के लिए कभी भी कोई कमी नहीं छोड़ूँगा. पुनगल हराना दी, हराना तो किरन चौधरी देवलो रासवाद लेई अपने नॉमिनेशन पेपर्स फाइल कार दित्ते गए ने, तसके हराना दी सीम नाइप सिंग सेनी दी मौजूदगी छा आ पच्चा परे आगया, ते कॉंगर्स छाटकी जून दे महीने छी शामल किरन चौधरी ने उना देवलो नॉमिनेशन पेपर्स फाइल कीते गए, जिकर योग है कि 2004 लोकसरबाद फोना जदो कुया सी, ते अपनी बेटी शूती चौधरी दे लेई टिकेट दी मांग्त वाली मखें देकर सीट तो कीती जाए सी, हाला भी कॉंगर्स देवलो पर उस तो बाद किते नराजगी ने चल दे, शूती चौधरी ते किरन चौधरी देवलो जून दे पहीनेशन पादे के बीजेपी चौइंस का देवलो टिकेट बहुत मेहनत के साथ जो है अपनी जगा बनाई है और आज जो है बाजपा के शीश नेतरतु का ते दिल से मैं मैं धन्यवाद करती हूँ, मनोरलाल खटर जी का बहुत बहुत धन्यवाद मैं करती हूँ, कि उन्होंने मुझे इस लाइक समझा और मुझे ये मौका दिया कि मैं बाजपा में आकर जो है बाजपा की नीतियों को आगे बढ़ाते हूँ आपने जिस पार्टी में पूरी जिंदगी गवाई, कहीं ना कहीं उन्होंने 20 साल पहले आप जैसे पहले कहते रहे हैं कि दोखा हुआ, चल हुआ, और अब 20 साल के बाद भारती जंता पार्टी ने आके आपके महतों को, आपके एक कैलिपर को समझा है हर चीज का समय होता है, और निश्चत तोर पे चल कपड जो है, उसकी शकार मैं शुरू से रही हूँ, हर्याना के अंदर जब से मैंने पाउं रखा है और दतीजा भी आप देखी रहे हैं, वही कारण जो है, मुझे पार्टी छोड़ कर बाजपा में मैंने जॉइन करा, क्योंकि मैं प्रभावित होई अपने मिनोर लाल खटर जी से, अपने प्रधान मंत्री जी से, पोजी के बेटी ओनी के नाते मैंने देखा सिम साब बदाई हो, आपका उमितवार वी फारंबर्धिया है, बहुत-बहुत बदाई है आपको, तैंकियो, तैंकियो, कही निर्वी रोद चुनते हुए ना जर आ रही है किरंई चोदरी देखिए, किण चौधरी को सभी विधायकों ने एक मुस्त समर्थन दिया है उप बदाई लेते हैं किण चौधरी जी को और जो किंधरीय नेत्रितव ने ट्हीं किया उसको करमुहूर हमारे विधायकों ने लगा है मैं सभी को धन्यवाद भी करता हूं विपक्ष भी अपना उमिद्वार कड़ा नहीं कर पाया है कहीं न कहीं कमजोरी लग रही थी आद देखिए विपक्ष की अपनी नीती है अपनी योजना है और उस नीती और योजना के चलते वो नीड़ने लेते हैं अब अगली विधांसवा चुनाओं के लिए क्या रन्मी की रहना है और मजबुती से हम तीसरी बार हरियाना में सरकार बनाने जा रहे हैं और कोई संसे नहीं है